बैरागी जी की कविताओं में कई रंग हैं। बैरागी जी लोक जीवन के कवि हैं, जनजीवन के कवि हैं, वे धरती के कवि हैं। जन्मभूमि से और जननी से उन्हें प्यार है। प्रसिद्ध लोक चिंतक और लोक साहित्य मर्मज्ञ डॉक्टर चिंतामणि उपाध्याय ने इन्हें श्रृंगार और अंगार का कवि कहा है। श्रृंगार और अंगार का कवि से तात्पर्य है, जहां एक और इनकी कविताओं में श्रृंगार के रंग हैं, वहीं लोगों को जागृत करने के, लोगों में जो राष्ट्रप्रेम की भावनाएं सो गई हैं, कर्म के प्रति उनके मन में जो अरुचि जागृत हो गई है, वे आलस्य से ओतप्रोत हो गए हैं, उनके ऐसे लोगों के को जगाने के लिए, ऐसे लोगों को जागृत करने के लिए वे अपनी कविताएं लिखते हैं। बैरागी जी लोगों को जागृत करने के साथ-साथ अंदर से प्रेरित करते हैं। ये भीतर से जो प्रेरणा जगाई जाती है वही कविता का मूल धर्म है, वही कविता का मर्म है और कविता का उद्देश्य है। इस दृष्टि से कवि की अगली कविता है Pasino Lalaat ko। इस कविता का शीर्षक ही इस बात की ओर इंगित करता है कि कवि यहाँ कर्म की, श्रम की बात कर रहा है। श्रम की महत्ता से सभी विदित हैं, सभी जानते हैं श्रम की महत्ता को, परंतु श्रम की महत्ता को केवल जानना पर्याप्त नहीं है। श्रम की महत्ता को वही जानता है जो श्रम करता है, कर्म करता है। जो व्यक्ति सोया है, जो व्यक्ति कर्म से अरुचि रखता है और कर्म से विमुख है, ऐसे व्यक्तियों के लिए ही ये कविता है और इसका शीर्षक Pasino Lalaat ko है। कविता कुछ इस प्रकार से प्रारंभ होती है। लिखा लेख कदी नी धोवे, पानी घाटम घाट को। घाटम घाट का तात्पर्य है विभिन्न प्रकार के घाटों का पानी भी, घाट घाट का पानी भी कर्म के लेख को नहीं मिटा सकता, अर्थात भाग्य के लेख को नहीं मिटा सकता। इस पंक्ति से ऐसा प्रतीत होता है जैसे कि कवि भाग्यवादी हो, लेकिन अगली पंक्ति इस धारणा को ध्वस्त कर देती है, इस धारणा को बदल देती है। कवि कहते हैं, लिखा लेख कदी नहीं धोवे, पानी घाटम घाट को, ललाट की लकीरां धोवे पसीनो ललाट को। ललाट पर जो लिखा हुआ है, मस्तक पर जो लिखा हुआ है, भाग्य की लकीरों में जो छिपा हुआ है, उसे तो कोई नहीं मिटा सकता। लेकिन फिर भी ऐसे व्यक्ति जो कर्म करते हैं, श्रम करते हैं और श्रम की महत्ता को जानते हैं, वे अपने भाग्य तक को बदल सकते हैं। ललाट की लकीरां धोवे पसीनो ललाट को, जिसके माथे पर पसीना आ रहा है और वह कर्म का पसीना है, श्रम का पसीना है, वो अपने भाग्य तक को बदल सकता है। भाग लिखण सारू उठ्या जद माचा से भगवान, चरर मरर माचो कर्यो बस खुल गया म्हारा कान।
जब मनुष्य का भाग लिखने के लिए भगवान उठे मंच से और मनुष्य का भाग लिखने लगे, जब उस मंच ने चरर मरर की ध्वनि की, बस उस चरर मरर की ध्वनि से ही मुझे यह संकेत मिल गया कि कर्म करना चाहिए, श्रम करना चाहिए। भगवान भी लोगों का भाग्य लिखने का कर्म कर रहे हैं, पर वे भाग्य इस प्रकार से नहीं लिखते जैसा उनके मन में आता है। वे मनुष्य का भाग्य लिखते हैं उसके कर्म को देखकर, उसकी कर्मठता को देखकर, उसके प्रति उसके मन में, उनके मन में जो धारणा है वो धारणा इस प्रकार की होती है कि जो मनुष्य कर्म करता है भगवान उनके साथ होते हैं। भाग लिखण सारू उठिया जद माचा से भगवान, चरर मरर माचो करियो बस खुल गया म्हारा कान। उसी समय मुझे प्रेरणा हुई, म्हारी दशा पर दांत काड़ तो, दांत काड़ तो से तात्पर्य है हंसता, म्हारी दशा पर दांत काड़ तो बोलियो ढांचो खाट को, ललाट की लकीरा धोवे Pasino Lalaat को। खाट पर सोने वाला, खाट पर ही पड़ा रहने वाला, आलस्य में डूबा रहने वाला व्यक्ति कभी कर्म की महत्ता को नहीं जान सकता। कर्म के बदले में जो मिलता है, जो महत्ता मिलती है, जो सम्मान मिलता है, जो धन आता है जिससे परिवार में समृद्धि आती है, जो सम्मान लोगों को कर्म करने से प्राप्त होता है, जो धन सम्मान, सम्मान दोनों ही प्राप्त होते हैं, ऐसा भाग्य परमात्मा लिखता है। तो जो व्यक्ति श्रम की महत्ता को जानता है उसके भाग्य में सम्मान भी है, उसके भाग्य में धन लक्ष्मी भी है। खाट पर पड़े रहने वाले व्यक्ति के नसीब में ये सब नहीं है। पांच दान पूजा करे ने तीन दान तू नहाए, रोना रोवे भाग का तू नत तीरथ को जाए। पांच बार पूजा करना, नमाज भी पांच बार की जाती है, संध्या पूजन भी तीन बार होता है संध्या काल में, जिसे त्रिकाल संध्या कहा जाता है। और भी कई तरीके से पूजा पद्धतियां हैं और कई तरीके से पूजा की जाती है। तो जो पांच बार भी पूजा करता है और तीन बार स्नान करता है ताकि परमात्मा को प्रसन्न कर सके, ऐसा व्यक्ति भी परमात्मा को प्रसन्न नहीं कर सकता, क्योंकि वो व्यक्ति कर्म नहीं कर रहा है। रोना रोवे भाग का तू नत तीरथ को जाए, तू अपने मस्तक को नवाता हुआ, जगह जगह अपने मत्थे को टेकता हुआ तीर्थों तीर्थों भटकता फिरता है। ये कर्म नहीं है, ये भाग्यवादिता है। पणनी धोवे लेख कर्म का यो चंदन को वाट को, तू अपने मस्तक पर चंदन का तिलक लगाता है, भगवान का भक्त होने का दावा करता है, भगवान के ही आश्रित रहना चाहता है और भगवान तुझे कर्म के आश्रित करना चाहते हैं। पणनी धोवे लेख कर्म का, तू अपने लेख कर्म के जो लेख हैं जिसमें आलस्य लिख गया है, उस कर्म के लेख को क्यों नहीं धोता है?
चंदन को वाट को, अर्थात चंदन की वो कटोरी जिसके, जिससे तू अपने माथे पर चंदन लगा लेता है और अपने आप को भक्त मानता है, वो चंदन की कटोरी भी तेरे भाग्य को नहीं धो सकती। तेरे मस्तक पर लगा हुआ चंदन भी तेरे भाग्य को नहीं मिटा सकता, उसे सुगंधित नहीं कर सकता। तेरे मस्तक को सुगंधित करेगा तेरे माथे पर आया हुआ पसीना, तेरी मेहनत, तेरा परिश्रम। ललाट की लकीरां धोवे Pasino Lalaat ko। गंगा नहायो गोमती ने गयो नर्मदा तीर, देव देवरा धोकिया ने लाख मनाया पीर। तू कहां कहां नहीं गया, तूने गंगा नहाया, तू गोमती पर गया, वहां भी स्नान किया, नर्मदा के तीर पर बैठकर तूने भगवान के नाम को जपा। देव देवरा धोकिया, अलग अलग मंदिरों में तूने धोख दिए, प्रणाम किए, नमस्कार किया और कई पीरों को मनाया, लाख मनाया पीर। भाग दौड़ में भाग थकी गयो, तू भी वे गयो साठ को। इस भागम भाग में तू थक गया, इस भागम भाग में तेरी उम्र निकल गई, तेरी अवस्था बीतती चली गई और तू भी वे गयो साठ को, अर्थात तू साठ का होने आया, अर्थात तेरे तेरे उम्र के साठ साल तक व्यतीत होने आ गए, लेकिन फिर भी तेरा भाग्य नहीं बदल सका, क्योंकि तूने कर्म की महत्ता को नहीं जाना। थाकी गयो भगवान भी कर मुंशी को काम। भगवान भी क्या करे, भगवान भी भाग्य लिख लिख कर थक गया है। भगवान का सीधा संदेश है, जो कर्म करता है भगवान उसके साथ हैं, भगवान उसके ऊपर लक्ष्मी की बरसात कर देते हैं, उसे सम्मान देते हैं। तो ऐसे भगवान भी थक गए। मनुष्य का कर्म उसके भाग्य को लिखता है, भगवान केवल निमित्त मात्र हैं, भगवान उसके भाग्य को लिखते हैं ये धारणा है, लेकिन मनुष्य का कर्म उसके भाग्य को लिखता है। भगवान भी ये मुंशीगिरी का काम कर कर के थक गए, क्लर्की कर कर के थक गए। मन आवे उई मानने राखे अपनो नाम। और यही हो रहा है कि जैसा मन होता है व्यक्ति वैसा ही करता है और वैसा ही उसका नाम होता है, वैसा ही उसका सम्मान होता है। कठा तलक थी गुण गाओगा अणी रूपारो चाट को, ललाट की लकीरा धोए Pasino Lalaat ko। कब तक तुम भगवान के ही गुण गाते रहोगे? कब तक तुम केवल इधर उधर की बातें करते रहोगे? कब तक केवल मंदिरों तीर्थों में जा जाकर अपने भाग्य को बदलने की दरखास्त लगाते रहोगे, एक अर्जी लगाते रहोगे और बार बार अरज करते रहोगे, निवेदन करते रहोगे? ये गिड़गिड़ाना क्यों? ये बार बार की प्रार्थनाएं क्यों? जो मनुष्य परिश्रमी है उसे किसी के आगे गिड़गिड़ाने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि वो तो अपने भाग्य को स्वयं लिखने वाला है। तो इस प्रकार कवि ये कहते हैं कि कब तक, कठा तलक मतलब कब तक मनुष्य इस प्रकार से भगवान के ही गुण गाता रहेगा।
कब उसका भाग्य बदलेगा, कब वो अपने आप को परिवर्तित करेगा। इस भगवान के रूप के गुणगान को करने से कोई फायदा नहीं है। भगवान के रूप का गुणगान भी तभी सार्थक होता है जब मनुष्य कर्म करता है। बड़े परोड़े उठो और धरती ने शीश नमाओ रे। जल्दी सुबह प्रातःकाल उठ जाओ और इस धरती माता को शीश नवाओ। इस धरती की एक विशेषता है, इसमें जो परिश्रम के, श्रम के, पसीने के बीज बोता है, अर्थात इसके साथ जुट जाता है, जो धरती में बीज बोता है उसे धरती दोगुना चौगुना कई कई गुना बदले में देती है। धरती सीख देती है। प्रकृति के जितने भी अवदान हैं, प्रकृति के जितने भी रूप हैं, सभी मनुष्य को श्रम करने की प्रेरणा देते हैं। लेकिन मनुष्य उन सब से आंखें मूंद कर भगवान के प्रति लग जाता है, भगवान की भक्ति के प्रति लग जाता है। मनुष्य ये सोचता है कि इसी से मुझे सब कुछ प्राप्त हो जाएगा, लेकिन ये कर्म से पलायन मात्र है। भगवान की ओर मुख कर लेना और कर्म से मुंह मोड़ लेना, ये कर्म से पलायन है, श्रम से पलायन है, और ऐसे व्यक्ति का भाग्य कभी सुधर नहीं सकता। बड़े परोड़े उठो और धरती ने शीश नमाओ रे। ये धरती ही भगवान है, इसको शीश नवाओ और इसके साथ श्रम सहित जुड़ जाओ। श्रम सरोवर का अमृत जल से आंखों दिन भर नहाओ रे। श्रम सरोवर, श्रम का सरोवर, श्रम का सरोवर है पसीना। श्रम के सरोवर में स्नान करो, उस पसीने में जो नहा जाता है, उससे जो दिन भर स्नान करता है, भाग्य लक्ष्मी उसके पीछे पीछे फिरती है। यूं मनुष्य भाग्य के और भाग्य लक्ष्मी के पीछे पीछे फिरता है, लेकिन यहां पर तो भाग्य लक्ष्मी स्वयं उसके पीछे फिर रही है, क्योंकि कर्म करने वाला तो स्वयं अपने भाग्य को लिखता है। तो रातें अपने आप मिलेगा सीरो भरियो वाट को। जो दिन भर परिश्रम करेगा उसे रात को बढ़िया पकवान मिल सकते हैं। सीरो भरियो वाट को अर्थात हलवे से भरी हुई कटोरी। जो मनुष्य परिश्रम करेगा वो चाहे जैसे पकवान खा सकता है। जो मनुष्य परिश्रम करेगा वो अपने परिवार को सभी सुख साधन प्रदान कर सकेगा, उसके लिए सब सुख सुविधाएं जुटा सकेगा और अपने परिवार को प्रसन्न रख सकेगा, स्वयं भी सुख से रहेगा। ललाट की लकीरें धोए पसीनों ललाट को, चांद लिखे तारा भणे रे आखी आखी रात। चांद भी कर्म कर रहा है, चांद भी चांदनी फैलाता हुआ, रात भर जागता हुआ, रात भर अपनी रोशनी को बिखेरता हुआ कर्म कर रहा है। तारा भणे, उसकी जो लेखनी है, जो वो अपनी किरणों के माध्यम से लिख रहा है, उसे तारे पढ़ रहे हैं। भणे मतलब पढ़े, पढ़े, इसका मतलब होता है पढ़ना। तो चांद लिखे तारा भणे रे आखी आखी रात, पूरी पूरी रात चांद कर्म कर रहा है।
तारे भी कर्म कर रहे हैं। सूरज आंखों दन कहे रे किरणा से या बात। सूरज भी दिन भर परिश्रम कर रहा है, वो अपनी किरणों से या किरणों के माध्यम से ये बात कह रहा है। पेलो पेलो बोल यही है खुशहाली का पाठ को। ये सभी एक ही संदेश दे रहे हैं। ये पहला पहला पाठ है, ये पहले पहले बोल हैं जब दिन उदित होता है, जब सूर्य स्वयं कर्म करता हुआ, सूर्य स्वयं श्रम करता हुआ यह संदेश देता है कि हे मनुष्य तू श्रम कर, तब पहला पहला बोल उसका यही है कि खुशहाली का पाठ यही है कि ललाट की लकीरें पसीना ही धो सकता है। कोई चंदन का टीका या जगह जगह प्रणाम करना ये मनुष्य के भाग्य को धो नहीं सकता, उसे बदल नहीं सकता। भाग भरोसे आंगणे मत कर दुख का ढेर। तू भाग्य के भरोसे रहता है, उसी से तेरे आंगन में दुख का ढेर लगा हुआ है। इस दुख के ढेर को तू चाहे जितनी बार कोशिश कर ले भगवान के द्वारे द्वारे जाकर, लेकिन ये नहीं मिट सकता, ये नहीं हट सकता, इसे तू हटा नहीं सकता। चोटी थी एड़ी तलक श्रम का मोती पेर। इसे बदलना है, इसे अपने आंगन से हटाना है, अपने आंगन से, अपने घर से गरीबी को बुहारना है, उसे साफ करना है, उसे दूर हटाना है। तो एड़ी से लेकर चोटी तक तुझे परिश्रम में जुट जाना पड़ेगा, अर्थात पसीने में तू ऊपर से नीचे तक नहा जाए। केवल पसीना बहाना, यहाँ पसीना बहाना एक प्रतीक मात्र है। पसीने बहाने का मतलब है कर्म करना। हर एक व्यक्ति को तगारी नहीं उठाना है, हर एक व्यक्ति को पत्थर नहीं ढोना है। पत्थर ढोना, तगारी उठाना, रेत गिट्टी उठाना, ये तो कर्म करने के प्रतीक मात्र हैं। ये तो वो शब्दावली है जो मनुष्य को कर्म करने के लिए प्रेरित करने वाली शब्दावली में से एक गिनी जाती है। मनुष्य कोई भी कर्म करे, जिस कर्म में वो लगा हुआ है, जिस कर्म में उसकी रुचि है, जिसके माध्यम से वो रोजी रोटी कमा सकता है या अपने भाग्य को बदल सकता है, ऐसा कोई भी कर्म वो कर सकता है। और जो भी वो कर्म करता है वो उसमें उसका पसीना अवश्य बहता है, और पसीना बहने का मतलब है श्रम में जुट जाना। चोटी थी एड़ी तलक श्रम का मोती पेर, थारे पगा पड़ेगा वाणियों। वाणियों का मतलब होता है बनिया। फिर बनियों से कर्ज लेना पड़ता है, साहूकारों से कर्ज लेना पड़ता है। जब मनुष्य श्रम नहीं करता, घर में गरीबी छा जाती है, गरीबी घर कर जाती है और मनुष्य को बार बार कर्ज लेना पड़ता है, अपने घर को किसी तरह से चलाना पड़ता है, बनियों से मुंह छिपाना पड़ता है क्योंकि बनिया कर्ज वापस मांगता है। थारे पगा पड़ेगा वाणियों। जो मनुष्य श्रम करता है उसके तो बनिया भी पांव पड़ता है, क्योंकि वो बनियों को नगद देता है और उससे वस्तुएं खरीदता है। और कभी भी उस वणिक के, उस साहूकार के जो कर्ज लेकर मनुष्य को फंसा देता है, उसके वो आश्रित नहीं होता, अर्थात उसके चक्कर में नहीं पड़ता, उसके फेर में नहीं पड़ता, उसके जाल से वो बचा रहता है। थारे पगा पड़ेगा वाणियों जबरा जंगी हाट को। बड़ा व्यापारी, जो हाट का व्यापारी है, बड़े मेले का व्यापारी है, बड़ा दुकानदार है, वो भी तेरे पांव पड़ेगा, क्योंकि सभी नगद व्यवहार को प्रसन्नता के साथ स्वीकार करते हैं। और नगद व्यवहार तभी हो सकता है जब मनुष्य श्रम करता है।
थाली में थी गई गरीबी रही कटोरी बाएं। जो मनुष्य श्रम करेगा उसकी थाली में से गरीबी धीरे धीरे दूर होती जाएगी, वो कटोरी के आकार की रह जाएगी, अर्थात बहुत छोटे में रह जाएगी। धीरे धीरे वो कटोरी में से भी मिट जाएगी। थाली में थी गई गरीबी रही कटोरी माए, ध्यान राख जो अणी घड़ी में कोई ऊँघी नहीं जाए। अब वो जरा सी रह गई है, अब वो थोड़ी सी रह गई है, ये जो थोड़ी सी गरीबी है इसे भी अपने परिश्रम से मिटा दो। इस क्षण में ये संक्रमण काल है, ये संक्रांति काल है, जब मनुष्य परिश्रम करता है और परिश्रम करता ही चला जाता है तब गरीबी दूर भाग जाती है, वो फिर कभी नहीं लौटती। अगर मनुष्य ऐसी घड़ी में सो गया, क्या मैंने पर्याप्त श्रम कर लिया है, ऐसा अगर उसने मान लिया, पर्याप्त श्रम जैसी कोई बात नहीं होती, पर्याप्त श्रम जैसा कोई शब्द नहीं होता। मनुष्य निरंतर श्रम करता है। जो मनुष्य निरंतर श्रम करता है उसकी नींद भी श्रम है, क्योंकि वो जब थक कर सोता है तो उस सोने में उसे जो आराम मिलता है वो अगले दिन के लिए उसे शक्ति से भर देता है और वो अगले दिन जी भर कर काम कर सकता है। तो ऐसी घड़ी में कोई को नींद ना आ जाए, ऐसी घड़ी में कोई ऊँघ ना जाए, उसकी आंखों में नींद ना आ जाए, वो निरंतर परिश्रम करता रहे। जाती जाती कंगाली के दीजोरे दादा झाट को, अब तेरे घर से कंगाली जाने वाली है। हे परिश्रमी मनुष्य, हे परिश्रम करने वाले मानव, अब तेरे घर से गरीबी जाने वाली है। इस जाति जाति गरीबी को जोर से एक झटका दे। जाति जात जाति जाति कंगाली के दीजोरे दादा झाट को, इसको एक जोर का झटका दे, अर्थात इसे झटक दे, अर्थात इसे भगा दे, अपने घर से निकाल दे। और ये निकालना केवल श्रम के द्वारा हो सकता है। कुल मिलाकर इस कविता का सार यही है कि मनुष्य श्रम करे और श्रम की, की ही पूजा करे। श्रम ही भगवान है, श्रम से ही भगवान भी प्रसन्न हो जाता है। यहाँ तो लेखक ने, कवि ने, कलाकार ने श्रम को ही भगवान मान लिया है। जो श्रम को भगवान मान लेता है, भगवान भी उससे प्रसन्न हो जाते हैं। उसके घर में कभी गरीबी नहीं रह सकती, वो सदैव प्रसन्न रहेगा। यह कविता यूं तो श्रम की महत्ता पर लिखी गई है, लेकिन कवि कवि होता है। कवि के भीतर जो विभिन्न प्रकार की भावनाएं जागृत होती हैं उन्हें वो अपने ढंग से अभिव्यक्त करता है। उसमें कवि का जो कवित्व है वो भी प्रकट होता है। श्रम की महत्ता का बखान करते हुए कवि अपने भीतर की रूमानियत को, अपने भीतर की कोमलता को नहीं छोड़ देता। इसलिए ऐसी श्रम की महत्ता वाली कविता, ऐसी प्रेरणा देने वाली कविता में भी उसका जो कोमल कवित्व है वो सदैव जागता रहता है। जैसे इसमें पंक्ति आई है, चांद लिखे तारा भणे रे आखी आखी रात। इसमें कवि की कोमल भावनाएं प्रकट हो रही है। यहाँ कवि ने जिस उपमा में, जिस रूपक में अपनी बात कही है, उससे पता चलता है कि कवि का जो कोमल कवित्व है वो श्रम की महत्ता का बखान करते हुए भी सो नहीं जाता, वो सदैव जागता रहता है। और इस कविता को कहते हुए भी कवि अपने भीतर की कोमलता को बनाए रखता है।
इस कविता में भगवान के बारे में भी बात कही गई है और मनुष्य के बारे में भी कही गई है, श्रम के बारे में भी कही गई है और आलस्य के बारे में भी कही गई है। यह भगवान के महत्व को कम नहीं किया जा रहा। इस कविता में यह कहीं उल्लेख नहीं है कि भगवान की महत्ता कम है। भगवान की महत्ता तभी है जब मनुष्य श्रम करता है। भगवान उसी का भाग्य सुंदर ढंग से लिखता है, सार्थक ढंग से लिखता है जो मनुष्य श्रम करता है। अर्थात भगवान भी उसी पर प्रसन्न होते हैं जो श्रम करता है। कह, कहा भी गया है कि भगवान उसी की मदद करते हैं जो स्वयं अपनी मदद करता है। इस बात को अगर कविता की शैली में कहा जाए तो, और अगर कोई ऐसी कविता हो सकती है तो ये कविता है Pasino Lalaat ko, अर्थात पसीना बहाना, अर्थात अपने ललाट के लिखे हुए कर्म को। लोग कहते हैं कि जो भाग्य में लिख गया, जो ललाट पर भगवान ने लिख दिया, भला उसको कौन मिटा सकता है। लेकिन ये कर्मवादियों का कथन नहीं है, ये भाग्यवादियों का कथन है और लेखक इसीलिए मनुष्य को सच्ची प्रेरणा देता है। कवि का कर्तव्य होता है मनुष्य को सच्ची प्रेरणा देना, और जैसी प्रेरणा उन्होंने इस कविता में दी है उसके माध्यम से अगर कोई सच्चा मनुष्य है, अगर कोई व्यक्ति भीतर से थोड़ा भी जागा हुआ है, अगर व्यक्ति भीतर से थोड़ी भी समझदारी रखता है, भीतर थोड़ा भी ज्ञान रखता है, तो वो इस कविता के मर्म को समझ जाएगा, इसके संदेश को समझ जाएगा और अपने भीतर के आलस्य को दूर भगाकर कर्म में रत हो जाएगा, श्रम की महत्ता को जानकर श्रम में लीन हो जाएगा। उसका बहता हुआ पसीना उसके सारे दुर्भाग्य को धोकर उसे उज्जवल कर देगा और उसकी किस्मत को चमका देगा।